नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रन धर्मा सन्मार भगवान सिव स्रावन के महने में आपके हमारे घरों में रहते हैं सिवाले में रहते हैं कहने का तात पर यह सिव पूरे परिवार के साथ पृत्वी लोग पर रहते हैं अपनी भकतों की मनुकामनाओं को पूरी करते हैं और उनके cada के- sloppy अनकही बातों को वो सुनते भी है साथने इसलिए सावन के महने में पवितुरता के साथ रहना चाहिए मन में दुर्विचार दुर्भावना नहीं रखना चाहिए तो आज चुकि हम चावल की चर्चा कर रहे हैं तो भगवान की पूजा में आप जब भी चावल उनको अरपित करते हैं याद रखिए वह टुटा वग जुसको अक्षत कहते हैं यानि बिना टुटा उतने दिन आप कर सकते हैं अगर 108 दाने आप ना भी कर पाएं तो कम चकम चावल का एक दाना ही अरपित कर दें पर 108 दाने की महिमा थोरी जादा है तो आप पहले से उसको चुनकर अच्छे से बीन कर अलग अलग जगा आप चाहें तो किसी कागज की पुडिया में आप उस किसी भी तरह काकड़े का पुस्प नहीं है तो सिर्फ आप सिब्लिंग पर 108 दाने अक्षद चाहना सुरू कर दें तो आपको असीम फलों की प्राप्ती होती है क्योंकि जो वेक्ति अक्षद रपित करता है सिब को उनको धन बैभव सम्मान से उनकी जोली भर देते हैं तो यदि आपके घर में आर्थिक समस्या है घर के मंदिर में आपको लगता है जैसे कि घर में मंदिर है और आप पुजा पाड़ भी करते हैं लेकिन आपके मुनोकावना पूरी नहीं हो पारी तब एक छोटा सा काम करें आपके घर में अगर सिब्लिंग है सिब्जी की तस दें लेकिन चट पर मठ डालिएगा किसी पौधे की नीचे डाल सकते हैं या फिर आप किसी वेक्ति को दान भी कर सकते हैं इस चावल को या आप पास के मंदिर में सिब्जी के मंदिर में रखा है तो उत्तम है धन की कमी नहीं होती ऐसा प्रियोग करने से देपताओं का प् अरपीत करेंगे उसमें कलर नहीं करना हां आप चंदल लगा सकते हैं लेकिन बाकी देपताओं को कुम-कुम या सुगंदित द्रब लगा कर ही अरपीत करें अब देखिए कभी-कभी इस्टेदेव के नाम से अगर आप अक्ष़त अरपीत कर देते हैं तो जीबन में सुक् या फिर आप बिल पत्र के पेड़ के नीचे पूरे सावन अगर आप चाहें तो आप बिल पत्र के पेड़ के नीचे एक दिया जला सकते हैं साम के बग और इस दीपक में दो बाती होगी घी का दिया होगा मिट्टी का दिया ले लीजेगा और उसमें एक चावल का दाना ड डाल दीजेगा आपकी समच्त मुनुकामनाएब पूर्न होगी किसी भी तरह की कोई भी समस्या की क्योंकि बिल पत्र के पेड़ की महमा बहुत है मालक्षमी उन्से पुरसन्द रहती हैं जो फेक्ति रोज एक बिल पत्र अरपीत करता है सिपजी को अगर एक बिल पत्र अरप करें की नहीं पर सिपजी को चावल जरूर पित करें हम आप से भी दालेंगे धन्यवाद